आप सभी के लिए एक डिफरेंट रोम लेके आया हूँ जो कि हमारे Mi 11x के लिए अवेलेबल हुआ है, जहाँ पे आइकन एनिमेशन काफ़ी अच्छे हैं, लिमिटेड एओडी वगैरह है और यहाँ पे डिफरेंट आइकन पैक के बावजूद भी आपको आइकन एनिमेशन देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाता है इस रोम को। बट इस रोम की कस्टमाइजेशन कैसे है, परफॉर्मेंस कैसा है, स्टेबिलिटी वगैरह है या नहीं, यूज करना चाहिए या नहीं, सारी जानकारी मिलेगी। बस लास्ट तक आपको वॉच करना है और वीडियो अच्छा लगता है तो बस एक ही रिक्वेस्ट है, लाइक कर लें, नए हैं तो Subscribe कर ले और शेयर जरूर कर देना ताकि ये बाकी अदर लोगों तक पहुंच सके। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं सेटिंग के अंदर, जहाँ पे आप देखोगे जैसे ओपन एंड क्लोज करता हूँ तो icon animation plus different animation भी नजर आता है और यहाँ पे डिफरेंट आइकन पैक यूज किया गया है, फिर भी इसमें आइकन एनिमेशन दिखाई देता है। ये चीज़ मुझे यहाँ पे अच्छा लगा और जो अनलॉकिंग एनिमेशन है वो भी काफ़ी सही नज़र आता है। बाकी यहाँ पे आप देखो कि विजेट सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, चाइना वाला, यानी जितना चाहो उतना विजेट्स लगा सकते हो। प्लस में यहाँ पे आपका जो आइकन का सुपर आइकन प्लस बाकी अदर चीज़ें भी देखने को मिलती है, तो ये एडवांटेज भी है। प्लस में सुपर फोल्डर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, यानी टू इंटू वन और वन इंटू टू वाला भी यहाँ पे आपको नजर आ जाता है। साथ साथ सेटिंग पे इन करते हैं तो आपको डिफरेंट फॉन्ट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और साथ साथ ये Guffy edition 14.0.7 stable build पे रन कर रहा है और इसका सेम अपडेट कुछ टाइम पहले भी आया था, जिसका वीडियो मैंने आपको दिया था। लेकिन यहाँ पे आप देखो है कि जैसे मैं अबाउट पे इन करता हूँ तो आपको यहाँ पे सिक्स मंथ का सिक्योरिटी पैच और यहाँ पे 14.0.7 के पास बीटा लिखा हुआ मिलता है। यानी ये जो रोम है ना 14.0.7 जो ऑफिशियल आया था Xiaomi की तरफ से, वो स्टेबल था, बट उसी को मॉडिफाइड किया गया है गूफी की तरफ से, इसलिए यहाँ पे बीटा का टैग लगाया गया है। तो दोनों चीज़ें डिफरेंट है, तो इस चीज़ को आप समझ लेना, ठीक है। बाकी बैक की ओर आते हैं तो यहाँ पे एनिमेशंस वगैरह तो आपको चाइना वाले देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे लगे हैं। और यहाँ पे थोड़ा कस्टम फॉन्ट यूज करा गया है और थोड़े बहुत आइकन थोड़े बहुत चेंजिंग वगैरह किए गए, ये पसंद आया। बाकी वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर यहाँ पे डिफरेंट वॉलपेपर कलेक्शन आपको मिलेंगे, जो कि यार रियली में मुझे काफ़ी पसंद आया है और आपको भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पसंद आने वाले हैं। और मैं ट्राई करूँगा इन्हें निकाल के अपने टेलीग्राम पे देने का, बट हर बार कहता हूँ और भूल जाता हूँ, बाद में कई सारे रहते हैं तो दिमाग से निकल जाता है। तो अगर रहा ध्यान तो निकाल के दे दूंगा, यूज कर लेना, अदरवाइज ये रोम डालोगे तो ये तो आपको मिल ही जाएंगे। और मुझे रियली में इसके वॉलपेपर अच्छे लगे हैं। और यहाँ पे ड्यूअल टोन वाला एक वॉलपेपर भी इसका डिफॉल्ट देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई देता है, बट इसमें कुछ खास इफेक्ट नजर नहीं आ रहा जब मैं अप्लाई कर रहा हूँ तो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पे थीम का तो आइकन नहीं है, बट आप देखो मैंने कस्टम यहाँ पे एओडी यूज कर रखा है, क्योंकि आप इसे अपने थीम स्टोर में जाके डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। तो थीम में आपको बहुत सारे सपोर्ट मिल जाएंगे, तो अनलिमिटेड एओडी आप ये जो यूज कर सकते हो, ये एडवांटेज आपको दिखाई देगा। बाकी वही सारे सिंपल एंड सिमिलर कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिलेंगे। डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड आपका वर्किंग है, एंटी फ्लिकर आपको देखने को मिल जाता है, प्लस में रिफ्रेश रेट का ऑप्शन है जहाँ पे 160 और 120 दिया गया है। 1 यानी फोर्सफुली आपके 120 को आई थिंक इनेबल कर देता है, बट 120 मैं नॉर्मली ऐसे यूज करता हूँ। बाकी वही सारे आपको कॉमन से ऑप्शन दिखाई देते हैं। अनदर यहाँ पे आपको दिखाई देगा साउंड का प्रोफाइल, जो कि आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स वगैरह प्रोवाइड कर देता है और आप इसे यूज कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत है जो आपकी नहीं आती। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नोटिफिकेशन सेट्स वगैरह, ग्रुप नोटिफिकेशन वगैरह और स्टेटस बार के अंदर वही सिंपल से नॉर्मल से कस्टमाइजेशन। और जो यहाँ पे आपका लॉन्चर यूज करा गया है ना, ये थोड़ा डिफरेंट है, अलग तरीके से मॉडिफाइड किया गया है। तो कुछ कुछ आपको यहाँ पे वीएन जैसी फील आती है, बट एक्चुअली में वो नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप देखो कि अगर मैं इसके अबाउट पे जाता हूँ, क्योंकि आप यहाँ पे देखो नीचे की ओर आता हूँ तो यहाँ पे स्वाइप अप और एप्लीकेशन सेट करने के ऑप्शन मिलते ही हैं, ऑप्टिमाइज अनलॉकिंग वगैरह देखने को यहाँ पे मिल ही जाता है। बट यहाँ पे अरेंज आइटम के अंदर इन करने के बाद यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जहाँ पे आप आईफोन का लुक दे सकते हो, स्टार का लुक दे सकते हो, लेफ्ट एंड राइट, क्यूबिक और स्टैंडर्ड वगैरह है जो रख सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। तो यहाँ पे कह सकता हूँ कि ये ओल्ड वर्जन हो सकता है मी यू आई वी एन का, जैसे थोड़ा मॉडिफाइड करके यहाँ पे डाला गया है, या जो कुछ भी हो ये तो हमारे मेंटेनेंस जानते हैं। बाकी यहाँ पे सेंटर थंबनेल का भी एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है, जो कि आप छोटा बड़ा भी है जो कर सकते हो। तो लॉन्चर मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा। और यहाँ पे आइकन के अंदर आपको इसका है जो बैकग्राउंड कलर, यहाँ पे जो एनिमेशंस वगैरह है अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो या फिर नन भी कर सकते हो। अनदर यहाँ पे जो भी ऐप्स के नेम दिखाई नहीं दे रहे वो आप यहाँ से रिफ्लेक्शन के अलावा इस जगह से उन्हें ऐड कर सकते हो, ताकि आपको यहाँ पे आइकन नेम वगैरह देखने को मिल सके और उन्हें आप कलर वगैरह भी कर सकते हो, छोटा बड़ा भी है जो यहाँ से कर सकते हो। बाकी यहाँ पे नीचे आते हैं तो आपको बैटरी का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आपको टेम्परेचर अनलॉक देखने को मिलता है, क्योंकि नॉर्मली अनलॉकिंग हटा दी गई है, अब डायरेक्ट नॉर्मल कूल वार्म आता है ऑफिशियल पे, बट यहाँ पे है। बाकी यहाँ पे आप देखो कि हेल्थ से रिलेटेड एक छोटा सा बग है कि यहाँ पे बैटरी जो शो कर रहा है वो है पुअर, जबकि पुअर नहीं है, मेरा फ़ोन तो भाई न्यू है, कुछ टाइम पहले ही नया आया था, शायद आप रेगुलर व्यूअर हो तो पता होगा। तो यहाँ पे हेल्थ का इशू है, तो हेल्थ को इग्नोर मारना, ये मत समझ लेना कि भाई पुअर बता रहा है तो बैटरी खराब हो गई, नहीं, इस रोम का एक छोटा सा कमी है। बाकी बूस्ट चार्जिंग ऑप्टिमाइज का ऑप्शन, ऑटो का भी ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग भी ऐड कर दिया गया है। साथ साथ ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ है नहीं और यहाँ पे एडिशनल के अंदर मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट आपको देखने को मिलेंगे और वही सारे कॉमन ऑप्शन जिसमें कोई खास चेंज आपको नज़र नहीं आता। साथ ही साथ यहाँ पे हम आते हैं नीचे की ओर, तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं है। अब यहाँ पे हम आते हैं वापस होम पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ आइकन एनिमेशन दिखाई दे रहा है, डिफरेंट वाला मॉडिफिकेशन नहीं नजर आ रहा है और एनिमेशन भी काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। कंट्रोल सेंटर आपका नॉर्मल सा दिया गया है, इसमें ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं करा गया है। बाकी हम आते हैं टेस्ट रिजल्ट के ऊपर, तो बाय डिफॉल्ट आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं और ये इतने, इसके अलावा ज़्यादा नहीं रहते, तो काफ़ी ज़्यादा ब्लॉटवेयर फ्री करा गया है जो कि अच्छा लगा मुझे। और ये है हमारा अंटूटू स्कोर जो कि काफ़ी सही है, क्योंकि इस डिवाइस के अंदर ना मैक्सिमम टाइम जब से 10.0 मैंने अंटूटू ट्राई किया है, जब से 70 75 ही रहता है, 80 बहुत कम जाता है और ये 79 गया है, तो ये अच्छा लगा। उसके बाद यहाँ पे आप देखो गीकबेंच के अंदर सिंगल काफ़ी अच्छा है, मल्टी में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत मुझे लगी है और ये मैंने वन डे के यूजेज के बाद फिर से ट्राई करा था, बट कोई खास इंप्रूवमेंट नहीं आया। सिंगल हमारा इंप्रूव हुआ लेकिन मल्टी है जो यहाँ पे स्टिल सेम रहता है। तो ये चीज़ मैं कहूँगा थोड़ा सा और बेटर होता तो अच्छा होता, बट ये भी काफ़ी सही है।
उसके बाद 100 पे डालने के बाद मैंने यहाँ पे रन किया सीपीयू थ्रोटल, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा थ्रोटलिंग आया नॉर्मल में, जो कि कह सकते हैं नॉर्मल है तो ठीक है। लेकिन उसके बाद यहाँ पे बैटरी ड्रॉप जो कि 59 के बाद मॉर्निंग में आता है 54, यानी यहाँ पे तो जो टोटल बैटरी ड्रॉप हुआ ना वो थोड़ा सा ज़्यादा है और ये 5% का है, जो कि एट आवर्स नाइनटीन मिनट के अंदर हुआ है। तो इससे थोड़ा और कम होता तो बेटर होता, बट ये कोई ज़्यादा ह्यूज नहीं है, लेकिन थोड़ा और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत मुझे लगी बैटरी के अंदर। अब देखो यहाँ पे मैंने इसे गेम टर्बो के अंदर डाला नॉर्मल, तो यहाँ पे 2,53,000 मैक्स और यहाँ पे मैक्सिमम 2,17,000 है, जो कि अच्छा खासा मैं कह सकता हूँ कि है यहाँ पे बैलेंस रिजल्ट। और जैसे मैं गेम टर्बो का परफॉर्मेंस मोड ऑन कर देता हूँ, उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे 3,35,000 मैक्स है और मिनिमम यहाँ पे 2,86,000 है, जो कि एक अच्छा खासा यहाँ पे रिजल्ट दिखाई देता है। बाकी यहाँ पे गेमिंग के अंदर भी आपको एडवांटेज मिलता है 90 एफ पी एस वाला, जो कि सही है। प्लस में कैमरा वगैरह मैंने चेक करा है और ये काम करता है, वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह भी। और यहाँ पे स्क्रीनशॉट के अंदर आपको अपने डिवाइस का फ्रेम ऐड करने का भी एडवांटेज मिल जाता है, तो ये चीज़ें भी आप यहाँ से कर सकते हो, जो कि अच्छी बात है। और अप्लाई करने के बाद काफ़ी सही दिखाई देता है। बाकी यहाँ पे आपका डिवाइस सर्टिफाइड रहेगा। अनदर यहाँ पे एल वन का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है और साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि हमारा डिवाइस के साथ फ़ोटो अनलिमिटेड, जो कि अच्छी बात है। तो जितना चाहो उतना अपलोड कर सकते हो। तो ये सारे एडवांटेज आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। इसके अलावा जो हमारे यहाँ पे देखने को मिलता है वॉल्यूम पैनल, जो कि थोड़ा एडवांस वाला मॉडिफाइड करा गया है। और पावर मेनू यहाँ पे आपको थोड़ा डिफरेंट और पहले जो आते थे ना वो वाला यहाँ पे यूज किया गया है, जो कि अच्छा लगा। और इसका जो बूट एनिमेशन है ना वो मुझे पसंद आया है, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सही है। और ये सेम पिछले वाला जो अपडेट आया था उसमें भी एनिमेशन देखने को मिला था। और रोम मुझे ओवरऑल काफ़ी अच्छा लगा, बस बैटरी थोड़ा सा इंप्रूव हो जाए तो बेटर रहेगा। बाकी इस रोम के अंदर मुझे कोई भी कमी नहीं लगी और ऐसे भी ह्यूज कोई बैटरी ड्रॉप दिखाई नहीं देता, नॉर्मल सा ही है। तो आपका क्या है ओपिनियन इस रोम के बारे में, कमेंट जरूर करना कि आप इसे ट्राई करोगे या नहीं, या फिर ऑलरेडी कर रहे हो, अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना, क्योंकि ये ओपिनियन मेरे लिए भी मैटर करेगा और जो इस वीडियो को देखने आएंगे ना उनको भी थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा इस रोम के बारे में कि लोगों ने यूज़ करा है तो उनका कहना क्या है, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम में लोग वीडियो से ज़्यादा कमेंट सेशन ज़्यादा रीड करते हैं, तो आप कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। बाय।